Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों वीडियो आगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको समझा देना चाहता हूं कि हम लोग कम्प्लीटली टारगेट पे बैठ गए हैं और हम लोगों का कंप्लीट टारगेट अचीव हो चुका है। थाउजेंड प्लस टारगेट दिया मैं और वन थाउजेंड फोर्टी का भी मैं प्रॉफिट बुकिंग लेवल बताया था विद ट्रेलिंग। ट्रेलिंग तो नहीं लगा, डायरेक्ट टारगेट ही हमारे लग गए। तो अभी आपको डाउट रहेगा कि ये बंदा बता रहा है या बातें फेंक रहा है, सोहेल भाई बातें फेंक रहा है। तो दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा यूट्यूब पे जाओ, यूट्यूब सर्च में जाओ, जाके Hyper Trade SB Aurobindo Pharma twenty ninth November video देखो। इससे पहले के भी वीडियोस देखो, मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैं जो बोला हूँ वो हुआ स्टॉक के अंदर। जैसे मैंने ट्रेलिंग लगाया, वो ट्रेलिंग तो लगाया नहीं, डायरेक्ट टारगेट लग गया। मैं वीडियो के साथ बता रहा हूँ। और रैली कंटिन्यू रहेगा या गिरेगा ये भी अपडेट किया था मैं, जिधर मैं खुद बताया स्टॉक के अंदर ब्रेकडाउन लेवल है, ब्रेकडाउन लेवल का हम लोग इसको ट्रेलिंग पकड़ेंगे, ट्रेलिंग पकड़कर हम लोग काम करेंगे। जो ट्रेलिंग लेवल हमारे क्या थे, एक ट्रेलिंग लेवल था 1924, एक ट्रेलिंग लेवल था 858। पहला टारगेट था 905, 905 अगर टच करके ऊपर जा रहा है तो फिर से उसे हम लोगों को ट्रेलिंग लगा के चलना पड़ेगा ब्रेकडाउन लेवल 922 पे। तो देखो यहाँ पे मैं नज़दीक करता हूँ, मैं पहले कॉपी करता हूँ टारगेट्स एंड सब डिलीट कर कर आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे देखो previous breakdown level, breakout rally, उसका थाउजेंड का लेवल है, थाउजेंड का लेवल कहाँ पे बना, थाउजेंड का लेवल यहाँ पे बना, यहाँ पे बना, फिर ये लेवल ब्रेक नहीं हुआ, ब्रेकआउट, ऊपर स्टॉक हाई क्या बनाया वन जीरो डबल फाइव, हमारे टारगेट क्या थे वन जीरो फोर जीरो, हो गया टारगेट अचीव। तो अभी अपने सब्सक्राइबर मुझसे ये भी पूछ रहे हैं और टारगेट के लिए स्टॉक में होल्ड कर सकते हैं क्या। दोस्तों मैं कैंडल एनालिसिस करने से पहले एमएसीडी बता दूं, एमएसीडी ऑलरेडी सिक्सटी आरएस से ब्रेक कर चुका, ठीक है। एंड स्टॉक कभी भी याद रखना प्लस लेवल एमएसीडी में लूज बनाता है, प्लस में लूज बनाता है, इसका मतलब है बायर को ट्रैप करना। यहाँ प्लस लेवल पे लूज बनाया, ट्रैप किया, फॉल। यहाँ देखो प्लस लेवल पे लूज बनाया, यहाँ पे ट्रैप किया, मेजर फॉल। एंड uh, ऐसे कई है इंडिकेशंस। तो अभी यहाँ पे जो सॉलिड बना रहा है इसको कंटिन्यू करेगा, फिर लूज बनेगा, फिर कंटिन्यू करेगा। और स्टॉक अगर ब्रेक कर रहा है ये वाला लेवल डायरेक्टली, अगर आप एंट्री लिए हो तो मैं फ्रेश बाइंग जो भी कर रहे हैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ, मेरे तो टारगेट अचीव हो चुके हैं, मैं होल्ड करने की सजेशन नहीं दूंगा। फिर भी आपको होल्ड करना है तो दोस्तों अगर ये लेवल ब्रेक कर रहा है ये वाला 1057, तो आप क्या करो 1080, मैं लेवल भी लिख के देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे 1080, उसके बाद उसका 10% अगर हम लोग लेंगे तो 1120, उसके बाद 1165, ये लेवल निकल के आएंगे, लेवल टारगेट, डायरेक्ट टारगेट निकल के आएंगे। जो भी एंट्री लेके बैठे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और आगे भी सुनो क्या होगा, अगर ये लेवल ब्रेक किया तो, अगर नहीं किया तो आपको एक ही काम करना है, 984 अगर ब्रेक होता हुआ दिखा निकल जाना है, निकल जाना है, क्योंकि फिर से 200 EMA का सपोर्ट लेना है या 200 बिलो के नीचे आके मेजर करेक्शन देना है। वो कब होगा? वो तब होगा जब वो 984 का लेवल ब्रेक करेगा। जब तक 984 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा फॉल नहीं है, जब तक 1057 का लेवल ब्रेक नहीं, ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं करेगा, रैली नहीं है दोस्तों। यही था मेरा अपडेट Aurobindo Pharma पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.